हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्लास को कंटिन्यू करते हैं। और आज का फर्स्ट प्रश्न है, state which of the following allowance is exempted, यानी निम्नलिखित में से कौन सी आयकर मुक्त है। तो ऑप्शन नंबर वन है dearness allowance, option number B है city compulsory allowance, option number C है फॉरेन अलाउंस और ऑप्शन नंबर डी है मेडिकल अलाउंस। तो फाइव मिनट सेकेंड का टाइम दिया जाता है और ये टाइम आपका समाप्त हुआ। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, यानी फॉरेन अलाउंस। चलिए आगे हम लोग कंटिन्यू करते हैं क्लास को। आज हम लोग अलाउंसेस के विषय में जो है पढ़ेंगे। देखिए अलाउंस किसे कहेंगे, तो कहता है नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारी को वेतन के अतिरिक्त मौद्रिक में मासिक आधार पर दिया गया राशि क्या होता है, अलाउंसेस कहलाता है। अलाउंसेस थ्री टाइप्स का है। पहला है फुली टैक्सेबल अलाउंसेस, दूसरा है पार्शियल टैक्सेबल अलाउंसेस और तीसरा है फुली एग्जम्प्टेड अलाउंसेस। पहला हम लोग स्टडी करते हैं fully taxable allowances. Fully taxable allowances में पहला क्या है, डियरनेस अलाउंसेस, यानी महंगाई भत्ता, यानी जो महंगाई इंक्रीज कर रही है, फ्लक्चुएशन कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग जो है सो एक कर्मचारी को नियोक्ता द्वारा डियरनेस अलाउंसेस दिया जाता है, क्षतिपूर्ति होता है। सिटी कंपल्सरी अलाउंसेस, ये भी जो है अपने नियोक्ता के द्वारा एक कर्मचारी को सिटी कंपल्सरी अलाउंस दिया जा रहा है, यानी वैसा अलाउंस जो एक कर्मचारी मेट्रो सिटी में रहता है और वहाँ पे मेट्रो सिटी में अदर सिटी के अकॉर्डिंग जो है उसे कुछ ज़्यादा ही खर्चा हो जाता है, तो वैसे कंपनसेशन के लिए उसे क्या दिया जाता है, सिटी कंपल्सरी अलाउंस दिया जाता है। मेडिकल अलाउंसेस यानी अपने मेडिकल एक्सपेंसेस को पूरा करने के लिए उस कर्मचारी को मेडिकल अलाउंसेस दिया जाता है अलग से। अगला है टिफिन अलाउंसेस यानी लंच को लेकर। अगला है सर्वेंट अलाउंसेस है, यानी अपने कर्मचारी को नौकर की सुविधा के लिए सर्वेंट अलाउंसेस दिया गया। Non practice allowances, non practice यानी आपको देखने को मिलेगा जैसे टीचर हो गए और डॉक्टर हो गए, वो क्या करते हैं अपने प्राइवेट क्लिनिक भी खोल देते हैं और प्राइवेट जगह पे वो अपना सेवा प्रोवाइड करते हैं। और वैसे वैसे कंडीशन में क्या होता है कि जो प्राइवेट डॉक्टर है वो क्या करता है अपने प्रोफेशनल में जो है अच्छा सर्विसेज नहीं प्रोवाइड करती है, करने लगता है। तो वैसे कंडीशन में जो है उसका गवर्नमेंट या फिर एक मालिक नियोक्ता जो है क्या करता है, उसे कहता है कि नॉन प्रैक्टिस अलाउंसेज देंगे, यानी आप बाहर में प्रैक्टिस ना कर कर आप पूर्ण रूप से आप अपने प्रोफेशनल में अच्छे तरीका से कार्य करिए, उसके लिए हम आपको देंगे नॉन प्रैक्टिस, यानी जितना भी आप बाहर का, बाहर से आप अर्न करते हैं उतना राशि हम आपको यहाँ पे दे दिया जाएगा। यानी वैसे कंपनसेशन के लिए उसे, उस कर्मचारी को नॉन प्रैक्टिस अलाउंसेस दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट है हिल एरिया अलाउंसेस। कहता है hill area at less than 100 metre, यानी इसमें क्या है कि अगर 1000 मीटर के दूरी से अधिक में अगर आप कार्य कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको जो भी अलाउंसेस हो जा मिलेगा वो क्या आ जाता है, पार्शियल टैक्सेबल अलाउंसेस के अंतर्गत आ जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि आप 1000 मीटर के दूरी से कम में कार्य कर रहे हैं तो वहाँ पे जो भी हिल एरिया अलाउंसेस मिलेगा वो पूर्ण रूप से क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। नेक्स्ट है वार्डन अलाउंसेस या फिर प्रोक्टर अलाउंसेस कहते हैं। ये क्या है कि आपको देखने को मिलेगा हॉस्टल में और कॉलेज में देखने को मिलेगा। जैसे वहाँ पे क्या है कि बच्चों को मैनेजमेंट करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए ये टीचर के ऊपर जो है वार्डन सौंप दिया जाता है और वैसे कार्य के लिए जो है उनको क्या दिया जाता है, वार्डनशिप अलाउंसेस दिया जाता है। प्रोक्टर अलाउंसेस हो गया, जैसे कि एग्जाम हो रहा है वहाँ पे प्रोटेक्ट करने के लिए, देखभाल करने के लिए उन कर्मचारियों को क्या दिया जाता है, प्रोक्टर अलाउंसेस दिया जाता है। ये भी अगर आपको मिलता है वार्डनशिप अलाउंसेस या फिर प्रोक्टर अलाउंसेस तो पूर्ण रूप से क्या होगा, टैक्सेबल होगा। अगला है डिप्यूटेशन अलाउंसेस। ये आपको कभी देखने को मिलेगा कि एक जो स्पेशल कर्मचारी होते हैं, जो एक्सपीरियंस होते हैं, उनको क्या कर दिया जाता है, उनके जो नियोक्ता है वो कुछ ऐसे एरिया में ट्रांसफ़र कर देता है जहाँ पे थोड़ा कठिनाई हो, दिक्कत हो, है ना, वहाँ पे न्यू कर्मचारी कार्य नहीं कर सकते हैं, वहाँ स्पेशल कर्मचारी ही जा सकता है। तो वैसे वैसे जगह पे अगर ट्रांसफ़र किया कर दिया जा रहा है किसी कर्मचारी को, तो वहाँ पे उनको जो मिलेगा अलाउंसेस वो क्या होगा, डिप्यूटेशन अलाउंसेस होगा, यह उनको क्षतिपूर्ति दी जाती है। ओवर टाइम अलाउंसेस है, यानी कोई कर्मचारी ऐसा है जो अधिक कार्य कर रहा है, उनको क्या दिया जाएगा, ओवर टाइम अलाउंसेस दिया जाएगा। अदर अलाउंसेस और भी हैं, जैसे टेलीफोन अलाउंसेस हो गया, रूरल अलाउंसेस हो गया, मैरिज अलाउंसेस हो गया, फैमिली अलाउंसेस हो गया, हॉलीडे होम अलाउंसेस हो गया, ईटीसी। कहता है this allowance, यानी जो भी अलाउंसेस है, are fully taxable unless specially exempted, यानी ये अलाउंसेस है पूर्ण रूप से टैक्सेबल होगा, बट कभी जो है सो स्पेशली क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा। ये जो है इनकम टैक्स एक्ट के अनुसार जो है अगर जिस कर्मचारी के लिए एग्जेम्प्टेड कहा गया है उन कर्मचारियों के लिए क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा, या स्पेशली रूप से अगर लिखा होगा तो ही क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा, वरना क्या होगा, फुली टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो हम लोग का फुली टैक्सेबल अलाउंसेस खत्म हुआ। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं पार्शियल टैक्सेबल अलाउंसेस। यहाँ पे पार्शियल एग्जेम्प्टेड अलाउंसेस पढ़े, यानी इसका अर्थ ये होता है कि जो भी आपको अलाउंसेस मिलेगा उसमें से कुछ राशि क्या होगा, टैक्सेबल होगा, और कुछ राशि क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा। तो पहला इसमें है हाउस रेंट अलाउंसेस, यानी जो आपको मकान के लिए अलाउंसेस दिया जा रहा है वो आपके लिए क्या होगा, कुछ उसमें राशि टैक्सेबल होगा और कुछ राशि क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा। ये वर्किंग नंबर वन, या फिर आप पिछले वाले क्लास को देखेंगे, लेक्चर जो पीछे का दिया गया है उसमें आपको पूरे अच्छे तरीका से हाउस रेंट अलाउंसेस को कैलकुलेट करके बताया गया और क्वेश्चन भी इसके दो तीन है सो बताया गया है। नेक्स्ट है इंटरटेनमेंट अलाउंसेस है, यानी कि ये जो है नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारी को दिया जाता है इंटरटेनमेंट, यानी जो उसके यहाँ आते हैं अलग-अलग टाइप का कर्मचारी पर्सन, उनको आदर सत्कार के लिए दिया जाता है। ध्यान रखेंगे, लेकिन जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उसके लिए यहाँ पे एग्जेम्प्टेड होगा, मैक्सिमम पाँच हजार रुपये तक ही एग्जेम्प्टेड होगा, और अदर एम्प्लॉय के लिए क्या हो जाएगा, फुली टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है ट्राइबल एरिया अलाउंसेस, दो सौ रुपया पर मंथ एग्जेम्प्टेड होगा। बट क्या है, ट्राइबल एरिया कौन कौन हो गया, जैसे मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, त्रिपुरा, असम, पश्चिम बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा में स्वीकृत है। यानी ऐसे ही राज्य में जो है ट्राइबल एरिया अलाउंसेज अगर आपको दिया जाएगा तो दो सौ रुपया पर मंथ जो है एग्जेम्प्टेड होगा। नेक्स्ट है रनिंग अलाउंसेस या ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस। ये कहता है रनिंग अलाउंसेस, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस का मीनिंग क्या है, तो कह रहा है वाहन एक स्थान से दूसरे स्थान होना चाहिए। ठीक है, इसको भी हम वर्किंग नंबर आगे बताएँगे या फिर इसका अकॉर्डिंग क्वेश्चन आएगा तो उस क्वेश्चन को बताने से पहले हम इसका जो फॉर्मेट आपको हाउस रेंट अलाउंसेस के जैसा हम इसको बता देंगे। ठीक है, यानी जो कर्मचारी है एक स्थान से, जैसे आप रेलवे विभाग में देखेंगे, अगर रेलवे में आपका जॉब लगा है, कार्य करते हैं, तो वहाँ एक राज्य से दूसरे राज्य में आप क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट का कार्य करते हैं, तो उनको जो है ऐसा कार्य के लिए क्या दिया जाता है, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस दिया जाता है।
चिल्ड्रेन एजुकेशन अलाउंसेस, यानी आपके बच्चे के लिए क्या चीज़ दिया जा रहा है, चिल्ड्रेन एजुकेशन अलाउंसेस दिया जा रहा है। एक सौ रुपया per month maximum two children के लिए, यानी एक सौ रुपया पर मंथ एग्जाम्प्टेड होगा अधिकतम दो बच्चों के लिए। और नेक्स्ट है हॉस्टल एजुकेशन अलाउंसेस, यहाँ पे भी वही है, तीन सौ रुपया पर मंथ एग्जाम्प्टेड होगा मैक्सिमम टू चिल्ड्रेन, यानी दो बच्चों के लिए ही एग्जाम्प्टेड होगा। नेक्स्ट है ट्रैवल अलाउंसेस, यानी यातायात, यानी ये पहले से एक्चुअल ये था, लेकिन अब जो है हॉस्टल अलाउंसेस है ये पार्शियल टैक्सेबल अलाउंसेस के अंतर्गत लिख दिया गया है। ये अभी जो है अगर ट्रैवल अलाउंसेस मिलता है तो आपको पूर्ण रूप से क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा, है ना। इसे यहाँ पे लिख दिया गया है। पहले ये था कि जो ट्रैवल अलाउंसेस मिलता था एक नॉर्मल पर्सन के लिए तो सोलह सौ रुपया जो है पर मंथ एग्जाम्प्टेड था, और जो विकलांग है उन कर्मचारियों के लिए बत्तीस सौ रुपया पर मंथ एग्जाम्प्टेड था, लेकिन अब ये है सो नहीं है। इसके बदले में हम लोग को स्टैंडर्ड डिडक्शन में है सो जुट जाता है डिडक्शन, यानी माइनस होता है वहां पे। ये ट्रेवल अलाउंसेस अभी मिलेगा तो आपको पूर्ण रूप से क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। ट्रेवल का मतलब क्या है, हाउस टू ऑफिस। नेक्स्ट क्या है, अंडरग्राउंड अलाउंसेस, आठ सौ रुपया पर मंथ क्या होगा आपके लिए एग्जाम्प्टेड होगा। जैसे अंडरग्राउंड किसे कहा जाएगा, कारखानों में जमीन के अंदर असमान एवं अप्राकृतिक जलवायु, यानी जहां समान नेचर का जलवायु नहीं है वैसी जगह में आप कार्य करते हैं तो आपको जो है आठ सौ रुपया पर मंथ जो है एग्जाम्प्टेड मिलेगा। नेक्स्ट है सम अदर स्पेसिफिक अलाउंसेस, यानी specific allowances for performance of office duty, यानी एक कर्मचारी को जो स्पेसिफिक अलाउंसेस दिया जा रहा है वो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा। लेकिन इसमें ध्यान रखने योग्य ये बातें हैं कि office duty expenses all exempted, यानी ऑफिस ड्यूटी के दरमियान में जो भी खर्चा होगा वो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा। जैसे अगर यदि आपको एक हजार रुपया दिया जाता है स्पेसिफिक अलाउंसेस और उसमें से आपका पाँच सौ रुपया ही खर्च हुआ ऑफिस ड्यूटी के दरमियान और पाँच सौ रुपया बैलेंस यदि बचता है तो वो पाँच सौ रुपया आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा। इस बात पर, इस बात को ध्यान रखेंगे सभी अलाउंसेस पर। जैसे क्या स्पेसिफिक अलाउंसेस का नाम है, पहला है डेली, यानी पहला है ट्रैवलिंग अलाउंसेस। ट्रैवलिंग अलाउंसेस यानी जैसे आप ऑफिस ड्यूटी के लिए ट्रैवलिंग कर रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं और वहाँ पे टिकट का खर्चा हो गया और भी कुछ एक्सपेंसेस हो सकता है, तो वैसे में आपको जो है सो आपके लिए एक्सपेंड जितना भी राशि होगा वो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा।
डेली अलाउंसेस यानी खर्च भी कुछ होगा, वो भी क्या होगा, उसी तरीके से सप्लाइड होगा कंडीशन में। नेक्स्ट है कन्वेनियंस अलाउंसेस यानी सवारी भत्ता। कभी कभी कर्मचारी क्या करता है, अपने ही कार को क्या करता है, अपने ही बाइक को क्या करता है, ऑफिस ड्यूटी में यूज करता है। तो वैसे सिचुएशन में जो है उसका नियोक्ता जो है क्या देता है, कन्वीनियंस अलाउंसेस देता है, सवारी भत्ता देता है। तो यहाँ पे भी वही कंडीशन अप्लाइड होगा, यानी जितना भी खर्चा होगा वो पूर्ण रूप से एग्जेम्प्टेड होगा, और यदि जो खर्चा नहीं हुआ वो राशि पर आपके लिए टैक्सेबल। चलिए नेक्स्ट है हम लोग का हेल्पर अलाउंसेस। ये हेल्पर अलाउंसेस जो है नियोक्ता को जो है अपने कर्मचारी को एक हेल्पर की आवश्यकता होता है, और वैसे सिचुएशन में क्या करता है कि नियोक्ता जो है कर्मचारी को कह देता है कि अपना अकॉर्डिंग कोई पर्सन को आप नियुक्त कर लीजिए और जो भी खर्चा होगा हम उसके लिए पेमेंट कर देंगे। उसका नाम क्या होगा, हेल्पर अलाउंसेस होगा। नेक्स्ट है एकेडमिक अलाउंसेस, यानी जो कर्मचारी है उसे भी अपने आप को इम्प्रूव करने की आवश्यकता होता है और भी कुछ सीखने की ज़रूरत होती है। तो वैसे कंडीशन के लिए जो है मालिक द्वारा जो है एकेडमिक अलाउंसेस दिया जाता है शिक्षा के लिए, कि आप अपग्रेड करिए अपने आप को, तो वो भी राशि क्या हो जाएगा, उसके लिए एग्जाम्प्टेड होगा। बट क्या है कि एकेडमिक अलाउंसेस जो भी दिया जाएगा वो पूर्ण रूप से क्या होगा, उसमें खर्च हो जाना चाहिए। यदि आपको पाँच हज़ार रुपया एकेडमिक अलाउंसेस के नाम से दिया गया और आप चार हज़ार रुपया ही खर्च करते हैं और एक हज़ार रुपया बैलेंस बचा लेते हैं, तो आपके लिए एक हज़ार रुपया क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा। नेक्स्ट है यूनिफॉर्म अलाउंसेस, यानी ये भी आपके नियोक्ता द्वारा जो है अपने ड्रेस को मेंटेन करने के लिए क्या देगा, यूनिफॉर्म अलाउंसेस, ये भी एग्जाम्प्टेड होगा। चलिए नेक्स्ट है हम लोग का फुली एग्जाम्प्टेड अलाउंसेस, यानी वह अलाउंसेस जो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा। जैसे पहला क्या है, फॉरेन अलाउंसेस, यानी आप विदेश में बाहर में कार्य करते हैं तो क्या होगा, जो भी वहां पे अलाउंसेस मिलेगा वो क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा। लेकिन ध्यान रखेंगे क्या कहता है, allowances paid by the Indian government to an Indian citizen government employee outside India for rendering service outside India, यानी एक कर्मचारी जो सरकारी कर्मचारी है और भारत के बाहर क्या करता है, सर्विस रेंडर करता है, तो जो भी उससे भारत सरकार द्वारा अलाउंसेस दिया जाएगा वो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जाम्प्टेड होगा।
नेक्स्ट है allowances to high court जज paid under section 22 A subsection 2, यानी 22 ए सबसेक्शन 2 के अकॉर्डिंग जो है हाई कोर्ट को अगर अलाउंसेस मिलता है तो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा। अगला है sanctuary allowances paid to high court and supreme court जज, यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज को जो भी सेंचुरी अलाउंसेस मिलेगा वो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा। सेंचुरी अलाउंसेस यानी इंटरटेनमेंट अलाउंसेस के जैसा है, यानी जो हाई कोर्ट के जज होते हैं और सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं उनको भी है सो उनके यहाँ जो व्यक्ति आते हैं, पर्सन आते हैं, उनको भी ये आदर सत्कार के लिए क्या है, कुछ खर्च करना पड़ता है। तो वैसे खर्च के लिए जो है क्या करती है गवर्नमेंट, क्या करता है, उनको सेंचुरी अलाउंसेस नाम करके अलाउंसेस देती है, तो उनके लिए क्या हो जाएगा, पूर्ण रूप से एग्जेम्प्टेड होगा। नेक्स्ट है compensatory allowances paid to जज under article triple two subsection two of the constitution, यानी भारतीय संविधान के अकॉर्डिंग जो है यदि कोई हाई कोर्ट जज को कंपनसेटरी अलाउंसेस मिल रहा है तो पूर्ण रूप से क्या होगा, वो एग्जेम्प्टेड होगा। यानी कभी-कभी क्या होता है कि कोर्ट का जो जज होते हैं एक, एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में क्या होते हैं, ट्रांसफर होते रहते हैं, तो वैसे कंडीशन के लिए उनको क्या है, कुछ समस्या होती है, तो वैसे अकॉर्डिंग जो है गवर्नमेंट क्या करती है, उनको कंपल्सरी अलाउंसेस देती है और वही भी क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा। Allowances received from United National Organisation, यानी यूएनओ यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो है अगर आपको अलाउंसेस रिसीव्ड हो रहा है तो पूर्ण रूप से क्या होगा, एग्जेम्प्टेड होगा। चलिए आज हम लोग यहाँ पे अलाउंसेस के विषय में जो है स्टडी किए और नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है इसी के अकॉर्डिंग यानी अलाउंसेस के अकॉर्डिंग जो है क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और आज का क्लास खत्म होती है और आज का लास्ट प्रश्न है, शिक्षा भत्ता करमुक्त है यानी education allowance is exempted for. अभी हमने इस चीज़ को चर्चा किया है तो हम उम्मीद है कि आप लोग इसका सही जवाब देंगे। जैसे ऑप्शन नंबर पहला है one person, four person, two person और ऑप्शन नंबर डी है नन ऑफ दिस। तो इसका सही जवाब है यानी टू पर्सन, है ना। जो भी एजुकेशन अलाउंसेस दिया जाएगा वो दो परसेंट के लिए मैक्सिमम दो बच्चों के लिए क्या होता है, एग्जेम्प्टेड होता है। चलिए all the best, next class में हम लोग मिलते हैं। Thank you.